हेलो गाइस, मेरा नाम है Gulam Gaush, आप देख रहे हैं tech simple. तो आज हम unboxing करेंगे poco C31 का, जो Poco C3 का बड़ा भाई आप कह सकते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ अपग्रेड नहीं किया गया है, बस इसमें आपको एक्स्ट्रा फिंगरप्रिंट मिल जाता है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे इसका हाईलाइटेशन फीचर है, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैं बता देता हूँ पटके, 6.53 इंच का आपको इसमें HD display मिल जाएगा, 13 मेगापिक्सल आपको मेन कैमरा मिल जाएगा, 5 मेगापिक्सल आपको सेल्फी कैमरा मिल जाएगा। इसमें आपको जो बैटरी मिलता है वो 5000 mAh का बैटरी मिल जाता है। बात करें इसकी प्रोसेसर की, तो इसमें आपको मीडियाटेक का Helio G35 processor मिल जाता है, जो ये एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर हमें और क्या क्या मिल जाता है। तो यहाँ पे है इसका बॉक्स और साइड में आप देख सकते हैं poco C31 लिखा हुआ है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं अंदर में क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़ोन मिला है हमें। उसके बाद यहाँ पे एक आपको सिम इजेक्टर पिन मिल जाता है। उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन में यहाँ पे आपको एक यूज़र गाइड मिल जाता है। तो फ़ोन के बाद यहाँ पे आपको एक चार्जिंग केबल मिल जाता है, जो माइक्रो केबल है, टाइप सी देते तो ज़्यादा अच्छा रहता। उसके बाद यहाँ पे आपको चार्जर मिल जाता है, जो 10 वाट 2 एम्पेयर का चार्जर है। ये फास्ट चार्जर नहीं है, ये एक स्टैंडर्ड चार्जर है। तो चलिए बॉक्स को साइड में रखते हैं और हम फ़ोन को देखते हैं। तो यहाँ पे इसका जो लुक्स है वो आप देख सकते हैं। पीछे के साइड में नीचे के जो ये एरिया देख रहे हैं, हाफ से थोड़ा ज़्यादा एरिया, वो थोड़ा सा आपको टेक्सचर टाइप का मिल जाएगा। और कैमरा वाला जो एरिया आप देख रहे हैं जिसमें फिंगरप्रिंट है, वो थोड़ा सा आपको ज़्यादा प्लेन मिलेगा। नीचे साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको एक माइक्रोफोन मिल जाता है, चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक सिंगल स्पीकर मिल जाता है। राइट साइड में यहाँ पे आपको पावर बटन और ऊपर के साइड में यहाँ पे आपको वॉल्यूम बटन मिल जाता है। लेफ्ट साइड में आपको सिम स्लॉट मिल जाता है, जिसमें आप 2 सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड काफ़ी आसानी से लगा सकते हैं। ऊपर के साइड में आप ईयरफोन लगा सकते हैं, जो 3.5 mm का जैक सपोर्ट करता है। तो फ़ोन को हमने ऑन कर लिया है और डिस्प्ले जो है इसका काफ़ी अच्छा है, HD display है, बट आपको बिल्कुल भी HD वाला यहाँ पे फीलिंग्स नहीं आएगा। ये लगभग फुल HD के ही बराबर में आप कह सकते हैं इसको। और डिस्प्ले के मामले में बिल्कुल भी यहाँ पे मैं कहूँगा कि काफ़ी अच्छा डिस्प्ले प्रोवाइड किया है poco C31 ने। और ये काफ़ी ब्राइट भी है, तो आप डे लाइट में भी अगर इसको यूज़ करते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। और इसमें आपको डार्क मोड भी मिल जाता है, जो आज के हिसाब से सभी फ़ोनों में मिल रहे हैं। तो इसमें हमने ये जो सैंपल दिखाया है, आप इसी से एक अंदाज़ा लगा लीजिए कि आपको जो वीडियो का एक एक्सपीरियंस है वो आपको कैसा मिलने वाला है। मुझे तो पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा है डिस्प्ले का क्वालिटी इसका, और ख़ास करके वीडियो को आप फुल HD या HD वाले कंटेंट देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा आपको एक्सपीरियंस मिल जाएगा। साउंड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर सिंगल स्पीकर है, मीडियम है, लाउड नहीं है, ये मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ, मीडियम है। अबाउट फ़ोन में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 32 GB में से करीब करीब 10 GB ये जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर ने जो है ऑक्यूपाइड करके रखा है। बाकी जो आपको जो है वही 20 से 22 GB तक आपको फ्री मिल जाएगा इसमें। ये जो वेरिएंट है हमारे पास 3 GB RAM और 32 GB internal memory वाला वेरिएंट है। उसके बाद ये जो है एंड्रॉयड 10 पे रन कर रहा है। बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो इसमें आपको 5000 mAh का बैटरी मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा बैटरी है।
और 5000 mAh battery इस प्राइस में सभी फ़ोन आज के डेट में दे रहे हैं। और फिर से मैं कहना चाहता हूं कि लुक्स के मामले में यहाँ पे काफ़ी आपको अच्छा मिल जाएगा डिज़ाइन, यहाँ पे कोई भी लुक्स के मामले में यहाँ पे शिकायत नहीं है। इसमें आप बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया भी प्ले कर सकते हैं, लेकिन आप बैलेंस और मीडियम में खेल पाएंगे, क्योंकि इसमें आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो मीडियाटेक का Helio G35 processor मिल जाता है, जो एक मीडियम प्रोसेसर है, ज़्यादा लो भी नहीं है, ज़्यादा हाई भी नहीं है, इसलिए आप इसको इसी फ्रेम रेट पर खेल सकते हैं। और PUBG ठीक ठाक खेलता है, लेकिन ब्लूटूथ में आप अगर कनेक्ट करके खेलते हैं तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। ये प्रॉब्लम मुझे देखने के लिए मिला है। तो आप ईयरफोन में या आप स्पीकर में काफ़ी आसानी से खेल सकते हैं, लेकिन ब्लूटूथ में आप नहीं खेल पाओगे। और इसमें आप पेन ड्राइव को लगा के काफ़ी आसानी से यूज कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को नहीं मिला है पेन ड्राइव में। कैमरा की बात की जाए तो यहाँ पे आपको 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, 2 मेगापिक्सल आपको वही डेप्थ और 2 मेगापिक्सल वही आपको माइक्रो कैमरा देखने को इसमें मिलेगा। फ्रंट फेसिंग कैमरा की बात करें तो यहाँ पे आपको 5 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलता है। तो कैमरा जैसे ही आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस दिख जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे प्रो मोड मिल जाएगा, जिसमें आप ISO, shutter ये सब आप एडजस्ट करके फोटो ले पाएंगे। उसके बाद आपको इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाता है, जिसमें आप HD और फुल HD दोनों में रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। उसके बाद नॉर्मल फोटो ले पाएंगे इसमें आप, और इसमें आपको पोर्ट्रेट भी लेने के लिए मिल जाता है। मोड में जाने से यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं कैमरा ऑटोमेटिक यहाँ पे जो है क्रस कर जा रहा है, यानी ऑटोमेटिक बंद हो जा रहा है। तो ये हालांकि दोबारा तो नहीं हुआ है, लेकिन पहली बार पता नहीं ऑटोमेटिक क्यों ये बंद हो जा रहा है। मोड में जाने से यहाँ पे आपको नाइट मोड मिल जाता है, टाइम लैप्स मिल जाता है, शॉर्ट वीडियो लेने के लिए मिल जाता है, और यहाँ पे एक एडिट का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे आप स्लो मोशन नहीं कर पाएंगे। और इसमें आपको बहुत सारा फिल्टर्स मिल जाता है जो अपने हिसाब से आप एडजस्ट करके यूज़ कर सकते हैं। और इसमें आपको गूगल लेंस का भी सपोर्ट मिल जाता है, किसी भी चीज़ का आप फोटो लेकर के उसको गूगल पे आप सर्च करके देख सकते हैं कि वो क्या चीज़ है। तो चलिए कुछ फ़ोटो हम ले लेते हैं और देखते हैं कि इसका आउटपुट कैसा निकलता है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा फ़ोटो निकल के आ रहा है, मतलब 13 मेगापिक्सल के हिसाब से। और ये इंडोर शॉट है, तो हम आउटडोर का भी कुछ सैंपल दिखाएंगे, तो वीडियो को आप ज़रूर एंड तक देखिएगा। और अगर कैमरा आपको ज़्यादा अच्छे से चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, इसका हम डिटेल्स कैमरा रिव्यू कर देंगे, जिसमें बहुत सारा सैंपल और वीडियो सैंपल, स्टेबलाइजेशन, हर चीज़ इसका काफ़ी अच्छा से हम वीडियो बना के अपलोड कर देंगे। सेल्फी कैमरा की बात करें तो यहाँ पे आपको 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। और सेल्फी कैमरा में भी आप यहाँ से ब्यूटिफिकेशन को एडजस्ट कर सकते हैं। और सेल्फी कैमरा में आपको यहाँ पे बहुत सारा फिल्टर मिल जाता है, जिस तरह से आपको रियर कैमरा में मिल रहा था। तो जो आपको फ़िल्टर अच्छा लगता है आप उसे अप्लाई करके काफ़ी आसानी से अच्छा सेल्फी ले सकते हैं। तो चलिए कुछ सेल्फी हम यहाँ से ले लेते हैं और देखते हैं कि इसका क्वालिटी कैसा निकल के आता है। तो 5 मेगापिक्सल के हिसाब से सेल्फी कैमरा देखा जाए तो मुझे ठीक ठाक लगा है, फिर भी लेकिन 8 मेगापिक्सल अगर सेल्फी कैमरा होता तो और अच्छा होता। लेकिन इसका क्वालिटी इंडोर के हिसाब से ठीक ठाक है 5 मेगापिक्सल के हिसाब से। हम इसका आउटडोर सैंपल भी दिखा देंगे आपको। तो अभी हम आउटडोर में आ गए हैं और यहाँ पे इसका क्वालिटी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा फ़ोटो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा।
फ़ोटो लेते वक्त आपको थोड़ा सा शार्पनेस का महसूस होगा, लेकिन जब आप फ़ोटो ले लेंगे और वो फ़ोटो ऑप्टिमाइज होने के बाद जो आपको मिलेगा वो काफ़ी अच्छा फ़ोटो मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे एक ट्री का फ़ोटो लिया है और ये काफ़ी अच्छा निकल के आया है और शार्प भी है, काफ़ी अच्छा तरीके से जो है इसको मेंटेन किया है। प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा आ रहा है, प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो फोटो ठीक ठाक इसका निकल के आ जाता है। तो यहाँ पे कुछ फोटो सैंपल्स है जो हमने इंडोर शॉट में भी लिया था, आउटडोर शॉट में भी लिया था, और पोर्ट्रेट भी इसका काफ़ी आपको अच्छा मिल जाएगा और इसका जो नॉर्मल सैंपल है वो भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। खास करके इसका जो डे लाइट का फोटो सब है वो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा है, क्योंकि डे लाइट में ये बिल्कुल भी गलती नहीं करता है। लो लाइट में कहीं कहीं पे आपको इसमें नॉइज़ देखने के लिए ज़रूर मिलेगा और अगर आप नाइट मोड का इस्तेमाल करते हैं तो ग्रेन्स थोड़ा सा कम हो जाएगा, आपको ग्रेन्स देखने के लिए बिल्कुल नहीं मिलेगा। और पोर्ट्रेट सैंपल इसका काफ़ी अच्छा आ जाता है, पोर्ट्रेट में कोई भी गलती नहीं करता है। खास करके जो एज डिटेक्शन होता है वो काफ़ी अच्छे से कर लेता है रियर कैमरा से, चाहे वो किसी ऑब्जेक्ट का फ़ोटो हो या कोई ह्यूमन बॉडी का फ़ोटो हो, दोनों ही काफ़ी अच्छा आ जाता है पोर्ट्रेट मोड में। और सेल्फी में भी आप बहुत सारा फिल्टर लगा करके आप सेल्फी ले पाएंगे, जो कुछ इस तरह से आपको सैंपल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए हम सोचे हैं कि इसका एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना दिया जाएगा, सिर्फ कैमरा से रिलेटेड होगा और उसमें बहुत सारा photo sample, video sample, details तरीका से उसका वीडियो हम बनाएंगे। तो यही था poco C31 का unboxing और रिव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल tech simple को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।